अच्छा तो गाइज़ आज आपके साथ शेयर करूँगी कि आज मैंने ढेरों ढेर burgers किस मकसद के लिए बनाए हैं। आपको वीडियो देख के बहुत मज़ा आएगा, आप इंजॉय भी करेंगे और आपको मोटिवेशन भी बहुत ज़्यादा मिलेगी। ये इतने burgers मैं किस लिए रेडी कर रही हूँ, चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पे मैंने ना थ्री के जी बोनलेस चिकन मंगवाया था, क्यूब्स में कट करके ना इसको मैंने सिरका लगा दिया था थोड़ी देर के लिए। फिर मैंने इसको ब्लेंड कर लिया चिकन को ना। मैंने आठ से दस स्लाइस ब्रेड के, तकरीबन एक ब्रेड का पूरा पैकेट ही डाल के ना तो तीन किलो चिकन को मैंने ना ब्लेंड कर लिया था, यानी कि उसका कीमा बना लिया था। फिर मैंने काली मिर्च का पाउडर, नमक इसके अंदर अच्छी तरह से लगा के अच्छी तरह से मिक्स किया हसबे ज़रूरत, और साथ में मैंने गार्लिक पाउडर भी लगा दिया, यानी कि लहसुन का पाउडर भी लगा दिया। तीन तीन चम्मच जो है ना मैंने काली मिर्च, तीन चम्मच ही नमक और तीन चम्मच ही मैंने गार्लिक पाउडर लगाया था इसको। और फिर इस तरह से ना मैंने इसकी टिक्कियाँ बना ली, पैटीज़ बना ली हैं, क्योंकि हमने ये burgers के अंदर लगानी है ये पैटीज़। तो पतली पतली सी और बड़ी बड़ी सी ना ये मैंने रफ सी बना, रफली आपको पता ये बनती है, ये इतनी अच्छी शेप में तो नहीं बन सकती। तो ये देखें ढेर सारी बना के ना मैंने इनको फ्रीज़र में रख दिया था। रात ही मैंने ये काम कर लिया था। आप लोग उतनी देर में जल्दी से वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, आपको बहुत मोटिवेशन मिलेगी इंशाल्लाह। रीपोस्ट भी कर दिया करें। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारी पैटीज़ मंगवा ली थी, बर्गर पैटीज़, और साथ में ये स्लाइस जो चीज़ के स्लाइस होते हैं ना वो भी मंगवा लिए। आधा किलो मैंने खीरे मंगवाए, उनको स्लाइसेस में कट किया क्योंकि मुझे ढेर सारे burgers बनाने थे। और यहाँ पे खीरे भी कट हो गए थे। और इतने burgers मैं क्यों बना रही हूँ मैं आपको बताने लगी हूँ। तो रात ही मैंने ना इनको फ्रीज़ करके रख दिया था तमाम पैटीज़ को। फिर सुबह मैंने इनको फ्राई किया, तकरीबन दोपहर का टाइम था। तो मैंने दो कढ़ाइयाँ चढ़ा दी थी क्योंकि एक पे फ्राई करना ना बहुत मुश्किल काम था मेरे लिए, क्योंकि मैंने काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में burgers बनाने थे। एक्चुअली मैंने burgers ना मुस्तहिक बच्चों के लिए बना रही हूँ यहाँ पे, क्योंकि हमारी सोसाइटी में ना काफ़ी अमीर लोग रहते हैं और अच्छे अच्छे भले खाते पीते लोग हैं। तो मैंने सोचा कि मैं अपनी सोसाइटी में बिल्कुल नहीं बांटूंगी, मैं सिर्फ मुस्तहिक बच्चों को ही दूंगी जो बेचारे अच्छे खानों के लिए तरसते हैं। तो ये सिर्फ उसी मकसद के लिए मैंने ये सब कुछ किया और बिल्कुल भी दिखावा नहीं है इसमें, सिर्फ मोटिवेशन के लिए आप लोगों के साथ वीडियो शेयर की है। तो बस मैंने यहाँ पे ना बारह पैकेट्स मंगवा लिए थे बर्गर पैटीज़ के। और आपको पता है एक पैटी, एक बर्गर जो पैकेट होता है ना उसके अंदर चार से पाँच होती हैं। तो ये तकरीबन आप हिसाब लगा लें उसी हिसाब से कि कितने ज़्यादा burgers हैं, क्योंकि ये वीडियो में भी पूरे नहीं आ रहे थे, काफ़ी ज़्यादा मैंने माशाल्लाह से बनाए थे, क्योंकि मैं चाहती थी मैं ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तहिक बच्चों को खिला सकूँ। बस फिर मैंने केचप लगाया तमाम burgers को, और मैंने इनको ना थोड़ा सा गर्म कर लिया था पैटीज़ को, क्योंकि ये फ्रेश हो जाती हैं ना गर्म करने से। फिर पैटीज़ जो मैंने सारी फ्राई की थी ना वो केचप लगाने के बाद सारी पैटीज़ मैंने ऊपर रखी। और ये काफ़ी लंबा प्रोसेस था <laughs> मेरी, मैं काफ़ी थक गई थी, मैंने अकेले सारा किया था। और फिर उसके बाद मैंने खीरे जो कट किए थे वो सारे मैंने खीरे लगाए। और ये बहुत मज़े के टेस्टी बर्गर बनते हैं, क्योंकि चावल तो हर कोई बांटता है, तो मैंने सोचा मैं कुछ डिफरेंट बांटूंगी इस दफ़ा, ताकि बच्चे जो है ना इसको खा के खुश भी हो जाएं और दुआएं भी देंगे, और मेरी देखने वाली ऑडियंस भी जो है ना वो इंजॉय कर सकेगी और देख सकेगी और बना सकेगी अपने लिए, बच्चों के लिए और मुस्तहिक लोगों के लिए। फिर मैंने चीज़ के स्लाइस रखे, फिर मैंने दूसरी तरफ से भी मायो लगा के ना इस तरह से मैंने ना इनको बंद कर दिया था, ये देखे burgers को।
इस तरह से ना मैंने इनको पैक किया। अच्छा उसके बाद ये देखिए हमारे बहुत ही ज़बरदस्त से मज़ेदार से burgers रेडी हो गए थे यहाँ पे। मैंने कहा कि इस, इनको ना रैप करना ज़रूरी है, ऐसे अच्छा नहीं लगता कि मैं ऐसे ही हम लोग जो है ना वो बांटें। फिर मैंने रैपिंग शीट ली और इसको मैंने ना अच्छी तरह से रैप किया। एक एक बर्गर रैप करना मेरे लिए काफ़ी बड़ा टास्क था क्योंकि बर्गर बहुत ज़्यादा थे <laughs> और एक एक को पैक कर करके घंटा तो पैकिंग में ही लग गया था। फिर सारे burgers मैंने पैक किए। आप लोग देख क्या रहे हैं, जल्दी जल्दी वीडियो को रिपोस्ट मारे, कमेंट करें और बताएं कैसी लगी आज की वीडियो। लाइक भी कर दिया करें, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए तमाम पैटीज़ यहाँ पे रेडी हो चुकी थी, burgers हमारे सारे रेडी हो चुके थे। और ये ये जो वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए है, कोई दिखावा नहीं है। बस फिर हमने जल्दी जल्दी ट्रे भर भर के जो है ना वो गाड़ी के अंदर रखी और हम लोग निकल पड़े, क्योंकि हम लोगों ने बस्ती में जाना था और वहाँ पे सिर्फ मुस्तहिक लोगों को ही हमने बांटने थे। तो बस यहाँ पे हम गरीब बच्चे हमें मिल गए थे, सॉरी मुस्तहिक बच्चे हमें मिल गए थे। फिर हमने सारे जो है ना उनके उनको बांट दिए। वो इतने ज़्यादा खुश हो गए थे, अपने बहन भाइयों को भी बुला के ला रहे थे कि burgers ले लें, बस अल्लाह की रज़ा के लिए।